अध्याय बारे फिर यिशु फसे से छे दिन पहले बैतनिया में आया जहां लाजर था जिसे यिशु ने मरे हूं में से जिलाया था वहां उन्होंने उसके लिए भोजन तयार किया और मर्था सेवा कर रही थी और लाजर उनमें से एक था जो उसके साथ भोजन करने के लिए बैठे थे तब मरियम ने जटा मासे का आध सेर बहुमोल इत्र लेकर यिशु के पाउं पर डाला और अपने बालों से उसके पाउं पोँचे और इत्र की सुगंद से घर सुगंदित हो गया परंतु उसके चेलों में से यहूदा इसक्रियोती नाम का एक चेला जो उसे पगड़वाने पर था कहने लगा ये इत्र तीन सो दिनार में बेच कर कंगालों को क्यो ना दिया गया उसने ये बात इसलिए ना कही कि उसे कंगालों की चिंता थी परंतु इसलिए कि वो चोर था और उसके पास उनकी थैली रहती थी और उसमें जो कुछ डाला जाता था वो निकाल लेता था येशू ने कहा, उसे मेरे गाड़े जाने के दिन के लिए रहने दे, क्योंकि कंगाल तो तुम्हारे साथ सदा रहते हैं, परन्तु मैं तुम्हारे साथ सदा न रहूंगा। यहूदियों में से साधारण लोग जान गए कि वो वहाँ है और वे ना केवल येशू के कारण आये, परन्तु इसलिए भी कि लाजर को देखें, जिसे उसने मरे हूँ में से जिलाया था, तब महायाजकों ने लाजर को भी मार डालने की सम्मती की, क्योंकि उसके कारण बहु बहुत से यहूदि चले गए और येशू पर विश्वास किया, दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो पर्व में आये थे, ये सुनकर कि येशू येरुशलेम में आता है, खजूर की डालिया लिया, और उससे भेट करने को दिखें, और फुकारने लगे कि, होशाना, खन् जो प्रभु के नाम से आता है, जब येशू को एक गधे का बच्चा मिला, तो उस पर बैठा, जैसा लिखा है कि, हे सियोन की बेटी, मत डर, देख, तेरा राजा गधे के बच्चे पर चाहा हुआ, चला आता है, उसके चेले, ये बातें पहले ना समझे थे, परंतु जब येशू की महिमा प्रगट हुई, तो उनको समरणाया कि, ये बातें उसके विशय में लिखी हुई थी, और लोगों ने उससे इस प्रकार का विवहार किया था, तब भीड के लोगों ने, जो उस समय उसके साथ थे, ये गवाही दी कि, उसने लाजर को कबर में से बुला कर मरे हुव में से जिलाया था, इसी कारण लोग उससे भेट करने को आये थे, क्योंकि उन्होंने सुना था कि उसने ये आश्चर ये कर्व दिखाया है, तब फरीसियों ने आपस में कहा, सोचो तो सही कि तुम से कुछ नहीं बन पड़ता, देखो संसार उसके पीछे हो चला जो लोग उस पर्व में भजन करने आये थे, उन्होंने कलील के बैट सैदा के रहने वाले फिलिप उसके पास आकर उससे बिनिती की के शिरिमान हम येश्चु से भेट करना चाहते हैं, फिलिप उसने आकर अंद्रियास से कहा, तब अंद्रियास और फिलिप उसने पर यिशू ने उनसे कहा वो समय आ गया है कि मनुष्य के पुत्र की महिमा हो मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जब तक गेहूं का दाना भूमी में पढ़कर मर नहीं जाता वो अकेला रहता है परन्तु जब मर जाता है तो बहुत फल लाता है जो अपने प्राण को प्रिय जानता है वो उसे खो देता है और जो इस जगत में अपने प्राण को अप्रिय जानता है वो अनन्त जीवन के लिए उसकी रक्षा करेगा यदि कोई मेरी सेवा करे तो मेरे पीछे हो ले और जहां मैं हूँ वहां मेरा सेवक भी होगा करे तो पिता उसका आदर करेगा अब मेरा जी व्याकुल हो रहा है इसलिए अब मैं क्या करूं हे पिता मुझे इस घड़ी से बचा परन्तु मैं इसी कारण इस घड़ी को पहुंचा हूं हे पिता अपने नाम की महिमा कर। तब ये आकाश्वाणी हुई कि मैंने उसकी महिमा की है और फिर भी करूंगा। तब जो लोग खड़े हुए सुन रहे थे उन्होंने कहा कि बादल गर जा और उन्हें कहा कोई स्वर्गतूत उससे बोला। इस पर येशु ने कहा ये शब्द मेरे लिए नहीं परन्तू तुम्हारे लिए आया है। अब इस जगत का न्याय होता है। अब इस जगत का सरदार निकाल दिया जाएगा और मैं यदी पृत्वी पर से उचे पर चड़ाया जाऊंगा तो सब को अपने पास खींचूंगा। ऐसा कहकर उसने ये प्रगट कर दिया कि वो कैसी मृत्यों से मरेगा। इस पर लोगों ने उससे कहा कि हमने अव्यवस्था की ये बात सुनी है कि मसीख सरदार रहेगा। फिर तू क्यों कहता है कि मनुष्य के पुत्र को उचे पर चड़ाया जाना अवश्यक है। ये मनुष्य का पुत्र कौन है। ये शुने उनसे कहा जोती अब थोड़ी देर तक तुम्हारे बीच में है। जब तक जोती तुम्हारे साथ है तब तक चले चलो। ऐसा न हो कि अंधकार तुम्हें आगेरे। जो अंधकार में चलता है वो नहीं जानता कि किधर जाता है। जब तक जोती तुम्हारे साथ है जोती पर विश्वास करो कि तुम जोती के संतान हो। ये बातें कहकर येशु चला गया और उनसे छिपा रहा और उसने उनके सामने इतने चिन दिखाए तो भी उन्होंने उस पर विश्वास ना किया कि ये शाया हविश्य द्वत्ता का वचन पूरा हूँ जो उसने कहा के हे प्रभु हमारे समाचार की किसने प्रतीती की है और प्रभु का भुजबल किस पर प्रगट हुआ इस कारण वे विश्वास ना कर सके क्योंकि ये शाया ने फिर कहा के उसने उनकी आँखें अंधी और उनका मन कठोर किया है कहीं ऐसा नहो कि वे आँखों से देखें और मन से समझें और फिरें और मैं उन्हें चंगा करूँ ये शाया ने ये बातें इसलिए कहीं कि उसने उसकी महिमा देखी और उसने उसके विशय में बातें की तो भी सरदारों में से भी बहुतों ने उस पर विश्वास किया परन्तु फरीसियों के कारण वे प्रकट में नहीं मानते थे ऐसा ना हो के आराधनालाय में से निकाले जाएं क्योंकि मनुष्यों की प्रशंसा उनको परमेश्वर से अधिक प्रयलगती थी यिश्व ने पुकार कर कहा जो मुझे पर विश्वास करता है और जो मुझे देखता है वो मेरे भेजने वाले को देखता है मैं जगत में जोती होकर आया हूँ ताकि जो कोई मुझे पर विश्वास करे वो अंदकार में न रहे यदि कोई मेरी बाते सुनकर न माने तो मैं उसे दोशी नहीं ठहराता क्योंकि मैं जगत को दोशी ठहराने के लिए नहीं परन्तु जगत का उधार करने के लिए आया हूँ जो मुझे तुछ जानता है और मेरी बातें ग्रहन नहीं करता है उसको दोशी ठहराने वाला तो एक है अर्थात जो वचन मैंने कहा है वही पिछले दिन में उसे दोशी ठहराएगा क्योंकि मैंने अपनी ओर से बातें नहीं की परन्तु पिता ने मुझे भेजा है उसी ने मुझे आग्या दी है कि क्या क्या कहूं और क्या क्या बोलूं और मैं जानता हूं कि उसकी आग्या अनंत जीवन है इसलिए मैं जो बोलता हूं वो जैसा पिता ने मुझे से कहा है वैसा ही बोलता हूं झाल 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 झाल